जमीन खाने के लिए दो वक्त का अन्व और तंढखने के लिए दो पपड़े इससे ज़्यादा नहीं यहीं हिंद्स्तावी के दिहास पे पहली बार हो रहा है कि एक मुख्यमंतरी जमीन को सो रहा है आजारे चाणक के कहते हैं जिस देश का वजी एक ठकीर की तरह है जोपड़ी में रहता है अनासकते रहता है जमीन पर सोता है त्याग में जीवन जीता है उस जोपड़ियों में रहने वाले उस वजीर की जो जनता है वो महलों में रहती है वो अच्छे दिन उत्रप्रदेश में आने बाले है अधारे अधारे 20-20 घंटा उत्रप्रदेश के लिए काम हो रहा है और ये भगثवान ग्राम की भूमी ये भगवान किशन की भूमी ये भगवान शिव की भूमीं उत्रप्रदेश अब एक बहुत बड़े सकारात्मत दोर से घुजर रही है और यहां राम राज्य आएगा यहां भगवान किश्र का जो आनों ने आसे पाथ हजार जार पहले धर्मिंद किया था यह तो धर्मिंद का दोर चल रहा है अब भगवान किश्र की कुशलता का, कर्म का, योग का भगवान चिल्याब की मर्यादा का योतर प्रदेश भगवान शिवका शिवत्व का योतर प्रदेश चारों और सब की जीवन में खुशा लियो सिक्षा के ख्षेत्र में, चिकित्सा के ख्षेत्र में, कृषिक के ख्षेत्र में, गोरक्षा के ख्षेत्र में सच चरित्रता और पवित्रता यहां की कायम रहे इसके लिए जो साथ दिनों में कदम उठाए हैं ये तो मात्र कुछ कदम आगे बढ़े हैं जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे पूरे देश में आप एक राजरीती के शेत्र का एक नया इतिहास बनता हुआ आप उत्तर प्रदेश में देखें और आज क्योंकि योग महतसव है और 140 देशों के समर्थन से योएन के अंदर प्रस्ताव पारित वा दुनिया का ये भी एक बहुत ब्राहित जिहास बना कि मुस्लिम देशों ने भी योग दिवस के बढ़ा इतिहास भी और बनने बाला है हड़ दिन में इतिहास बनाने हमारे शद्धे, पूजिय, हमारे योगी जीवी, महेंत जी, मुखे मंत्री जी, उनके लिए आप जिन्दने शब्द भोलें, वो छोटे पड़ते हैं और इतनी सहजता, इतनी सरलता, इतना पराक्रम, और साथ ही में उतनी ही विनम्रता मैंने महराची को करीब पिछले पंद्रे सानों से देखा है माने, इनको जितना बड़ा दाइक वो मिलता जा रहा है उतने ही भीतर से सहजता, उतने ही ज़्यादा और विनेशीलता और जो बत्र प्रदेश के करोडों लोगों की जो अपेक्षा है मैं उसको इनके रदय पे देख रहा हूँ और मैं ये विश्वास रखता हूँ कि उतने प्रदेश के अबेक्षाओं पर सो प्रतिशत खड़े उतरेंगे हैं और आज योग का ये दिन है योग महतसव का दिन है और योग के बारे में दो तीन संदर मैं कहना चाहूँगा योगी का शरीर बल योगी का मनोबल योगी का आत्म बल इतना प्रबल होता है कि एक योगी में हजारों लाखों करोणों व्यक्तियों जितने शक्तियों योग सारी दिक व्यायां भी हो आसन भी हो प्रणायां भी हो धान भी है लेकिन योग के द्वारा जो एक घ्रावर चरित्र हमारा तयार होता है हम नर्ग से नारायन जीव से जो ग्रम्म बनते हैं तो उसे योगी जैसा धवल चरित्र महान चरित्र किसी और दिल्ली में और वो आपके सामने मूलत रूप में है मैंने पिछली बार अभी जब इंटरनेशनल योगने का कटरनेजन प्रोग्राम था दिल्ली में तब उस बात को कहा था मैं बस उस बात को द्वरा करके आगे हमारे शद्धे पुझे भेंत जी को, योगी जी को, आदरे मुख्य मंत्री जी को यहां उद्धोधन के लिए मंत्रीत करूँगा, कि हमारे दिल में एक संकर्थ है कि यह देश योगियों का है रिश्यों का है और आज इस देश में प्रधान मंत्री जी तो योगी हैं, मुख्य मंत्री जी तो योगी हैं वो दिन भी आए जल्दी, जब देश के चिकित्सा के क्षेत्र में समसे बड़ा डोक्टर हो तो योगी हो, इंजिनियर हो तो योगी हो, योगी हो, किसान हो तो योगी हो, जवान हो तो योगी हो, मातो पिता योगी हो, संतान योगी हो, और पुरा हिंदुस्तान योगी हो योग में विश्व और वो दिन भी आएगा जब ये योग की संस्कृति विश्व की संस्कृति बन जाएगी क्योंकि योग के अलावा इस दुनिया के कल्यान का कोई मार्ग हो नहीं सकता वर्ल्ड हेल्थ, वर्ल्ड पीस, वर्ल्ड प्रास्परिटी के साथ साथ हैबिनेस, हार्मनी जो जीवन और जगत के मूर्गूत तत्तो और सत्य हैं वो आखिर योग से प्रब्द होंगे और कोई मार्ग भी तो नहीं है इस दुनिया के सामने क्योंकि आज जिस तरह से दुनिया में रोग हो रहे हैं डर्ड प्रेशर, शूगर, अबिसीटी, कोलिस्ट्रोल, हैप और हर्ट की प्रोब्लम, कैंसर, ऐसलिया, हमेस, ओटोमन, डिजीज, जिस तरह से चारों तरफ एक रोगों का कूर आक्रमन हो रहा है तनाव से सारी दुनिया गुजर रही है भीमारियों के साथ पुराया, बीड़ी, सिक्रण, शराब, अभी अगली बारी शराब की है ये उत्रब्लेश सप्रकार के रोगों से मुक्त हो ये उत्रप्रदेश सब्रकार के नशा से मुक्त हो तनाव से मुक्त हो हिंसा से मुक्त हो सब्रकार की सब्रकार की कुटिलताओं से मुक्त हो एक स्वस्थ सम्रिध्ध संस्कार वान वह भाव शाली उत्रप्रदेश और देश्मने वो संकर्ट के साथ योगी जी नहीं तो भया कर से कबान वहाद ही सुरू कर दो फिर नारू पी नहीं की छाई नहीं होगी यह सच कह रहे हैं हमने इसके पर साइंटिपिक रिसर्च किया है यो कि जो मारी ये डॉक्टर सरले डैलिस वैठी खड़ी हो न यह बहुत बड़ी साइंटिच है देश की बात रिसर्च की इसे ने देश में गोरो बढ़ाया इसका गोरो बढ़ाया योग में रिसर्च करके और यही हमने रिसर्च किया था आज से करीब दस सार पहले कबाल भातिया नुलों मिलों करने से बिटा इंडोर्फिन, इंकैफिरिन हर्मोंस बढ़ जाते हैं और प्रोलेक्टिल, कार्टिसोल, एसेटेस हर्मोंस घड़ जाते हैं हमारे ओपिसाब यहाँ पर बैटे हैं और सारे डॉक्टर्स के अहीं लगणों की नशे से मुक्त होना चाहते हैं तो कबाल भाके नुलों मिलों करना सुरू करतीजिए वैसे भी दारों मिनने वाली नहीं हैं फिर आप पीने वाले दीए इसका यह थात बता रहा हूँ है आप जो पी अकड़ होना करके देखना करते करते ऐसा नसाव दाएगा जैसे हमाना अभी तब उदराई देए लोग कहते बाबा ये देश कैसे सुधरेगा जो नहीं सुधरते उनको कानूं से सुधारो और पुरे देश में योग और आध्यात्मिक्ता का वाताउन बनाओ जाँ देश्टी पड़े उतर योगी आत्माई दिखाए दे दिप्यात्माई दिखाए दे सांत्विक आत्माई दिखाए दे धार्विक आत्माई दिखाए दे आध्यात्माई दिखाए दे योग अध्यात्मी सदेश का स्वभाव है जगीता में आठ्वी अध्याई के अंदर प्रश्ण किया अध्यात्मां और पुरा भिश्व अब लोग को अपना रहा है सप्रदायों की सारी बाउंगे अब घत्म हो गई है यहां पर भी हमारे बहुत से मुस्लिम बाहि बैठे हैं हमारे दो बहुत से मुस्लिम कारे करता शिक्षक है और यह जो मैं बता है डॉक्टर सन्ये टैलीस यह आस्थाउं से कैथोनिक जाहे इसाईमत को फोलो करती है लेकिन कपालभात या नुलोग में लोग करती है, ओमकार और खाहित्री का रुष्चान करती है, यह है आध्यात मिक्ता, यह है वार्च के संस्क्रप्ति, योग योटा, रिलीशन, यह मजब से परे, इसलिए अब तो अमिका की भी एक अदालत ने एक नड़ाय सुनाया, कि य योग, एक साइंटिफिक और सेकुलर टेक्टिसाइस का मजब से कोई लेना देना नहीं है, तो विश्र संस्क्रप्ति है, अब इस योग के माध्यम से कर्मयोग करते हुए, उद्योग करते हुए, हमें आगे बढ़ना है, एक मेरे से बलो, भाबा ती, योग तो समझ में आ अब इस योग के माध्यम से कर्मयोग करते हुए, उद्योग करते हुए, उद्योग करते हुए, हमें आगे बढ़ना है, एक मेरे से बलो, भाबा ती, योग तो समझ में आता हुए, उद्योग कहां से लगा दिया, अब ही, योग तो समझ में आता हुए, उद्योग लगाने होगे तो उद्योग लगाएंगे, और किसानों के जीवन में फिर सब्रुप्धी ले खड़ जाए, आगे के एक एक प्रकंद में, फूट पार्क तो हरिकवार में बनाए 20,000 तो इक जगे तो अलग लग लग रहे है, पुल मिला करके एक लाफ रोगू को अभी तक हमें रोजगार दिया आने आएने वाले पांच सालों में, पांच लाथ रोगू को जीवे रोजगार और पांच करोण किसानों को करुप शूप से रोजगार देने का नाम नाम नहीं सब्सक्राइए, यह तो भ्यूदर न आपने पुरा सिद्ध हो जाएगा तो उद्योग तो अपने आप लग जाएगा और योग करोगे को परस्पर साय योग करोगे एखर हिंदू और मसमान का कोई लपना नहीं रह जाएगा, कुछ बनाई नहीं सब्सक्राइए, सहयोग, एक मिरस बोल बाब, आप हो क्या, मैं योगी होता है, वही दुनिया के लिए उपर योगी होता है, यहाँ बात की जारी है, विडिशन की, योग एज विडिशन हमने योग से लोगों का 25,40,50,100 किरुए वजन घ्र कार दोता लोगों लोगों का Bradley cure की ढीजिए है कैंसर तक किया सैंटिफी इसहों हमाइने पास है को दुनिया में एक बीमारी क्योर कर दे तो उसको प्रुष। कर मिलता यहां पर भी बैढ़े होगी कई जिनका बीपी क्योर हो चुका योग करके थाइरण क्योर हो चुका बजन घर चुका तो पहली बार मैंने क्योर शम्त का प्रियोग किया तो मुझे 10 सार पहले सला दी गई 12 सार पहले कि वावा जी क्योर बोलेगे तो यहां एक ड्रग and magic remedy act है जिसको भी मुगा तब ठोकना, तो चैहरा हो उसमें ठोको नियो किया नो छॉंसरे जाए थीक हो गया जाए कृतार है ठीक हो गया उसका हिमोग्रोपिल पढ़ गया, हैपिटाइटिस दी गूग गया, तो योग सहोता में क्या बहुता, मैं बिदेश में गया, तो बिटेन में बोले, बाबा, यहां और साथ जहां रहना, तो मैंने वहां कुस बोला है, ने मैंने को जिसको जो लाग वो अपने आप बोलो, त कोई बीमारी क्योर कर देता, नोबल पुरुषकार मिलता है, यदि योग में नोबल पुरुषकार देने लगे तो कई साल तक तो दूसरों की बारी नहीं है, योग में प्रतिष्टित हो जाए, तो जीरो परसें हेल्थ हो जाए, साहिद वो दिन भी देखने को आएगा, ज हिंदुस्तान के कोई रोगी नहीं रह जाएगा, पर भोगी नहीं रह जाएगा, बात बड़ी पस्तना है, लेकिन ऐसा भी होगा, और प्रतिष्टिविटी बढ़ा सकते हैं, इस देश की प्रोडेक्टिविटी बढ़ा सकते हैं, मैं तो कहता हूँ, अकेले योग को हम अपने जीवन में आत्मसाथ कर लें, तो हर वर्ष कम से कम 25 से 50 लाग करोड रुपए का इस देश को हम आर्थिक लाग दे सकते हैं, बीमा प्रतिष्टिविटी बढ़ा सकते हैं, तो मैं आज क्योंकि योगी ची को सुनने के लिए आज योगियों का मिन सजाएगा, और मैं अपने रही से बोल रहा था कि इस देश की करोडो करोडो योगी आत्माएं, करोडो करोडो सात्विक आत्माएं इतने प्रसंद हैं कि लगता है कि अब इस देश में कलियोग में सद्योग आने वाला है, तरसे यहाँ पर राम राज यहाने वाला है